हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल राहूल चौहान आर्ट तो आज हम बना रहे हैं धीर सारे स्केच है जो की घट्टा हो चुग है काफी टाइम से कुछ अपलोड अपलोड नहीं किया था तो अब एक साथ अपलोड किया है और सारे टाइम रैप्स के अंदर डेर सारे मितलब कंटिनिवस रेल गाड़ी चलती जाएगी तो आप देखते रही है एंड तक देखिए काफी लंबा वीडियो है बट अलग-अलग स्केच आपको देखने के मिलेंगे अलग-अलग टाइप के तो स्टार्ट कि है मैंने साइपलवी मैम के स्केच से आपने जो कि सब्सक्राइब कर गरते हैं तो इननों को देखाअब आपने उसमें वो मारी बारी मारी मुवी थी सब्सकें मूवी जहतों इसको देखाऊ-खरीमक की और उर पहला रिक्ोयस्त स्क्राइब है बह 입니다. तो आपने को काफी अच्छा लगा तो आपने बना दिया ठीक है और वैसे भी 117 सब्सक्राइबर हो गज़े हैं मतलब अगे चल के इतने होंगे उतने होंगे बट अब तो 117 जिन में से व्यू जाते हैं 20-25 तो यह 20-25 लोगों के लिए स्पेशली वीडियो बना रहो है तो अगर आप मेरे को सुन रहो ना तो आप उन 20-25 लोगों मैंसे ही हो जो कि मेरे वीडियो देख रहे है और अब 20-25 लोग ऐसे सपोर्ट करते रहे हैं मैं बनाता रहेगा कैर व्यूज दो भी आते तो भी मैं बनाता क्योंकि यह अपना सही है काफी अच्छा लगता है केलोगरफी सारी चीजिए एक साथ करो तो एक अमने कलर्ट सके इसके अंदर पैंसर कलर्स यूज कर लिए एक नॉर्मल और आपको दिखाते हैं किस से देख के बनाया मतलब रेफरेंस फोटो दो फोटो जो है मैं की तो दिखाते हैं आपको आपको अच्छा लगेगा अच्छा लगे तो चोटो यार और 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 बताओ क्या चल रहा 25 लोग यह हैं हाल चाली बता दिया करो कॉमेंट में बलबाई में ठीक हूं कैसे चल लिया जिन्दकी यह एक और मतलब होपुली इनको भी आपने देखा ही होगो तो यह डिजिटल आर्ट है हमारी इसके अंदर शेडिंग शेडिंग मतलब यह ज्यादा इजी पड़ती है लेकिन खेर मज़े दोना में हैं हार्ड में बनाव या सॉफ्ट में डिजिटल आर्ट में भी उतना ही मज़े आते हैं क्योंकि एक बर जब प्रोसेस कंप्लीट हो तो यहां पर हमने जिसका स्केच बनाया ना तो इन दोनों का मतलब फोटो देखें ना मैंने इन दोनों का रिगलेशन नी बता चला मेरे को पैट तो लोगों से पूछा मैंने वह भी नहीं बता पाए तो फिर किसी ना बोला हस्प्रेंड बाइफ बॉइफ बॉइफ लेकिन नहीं इनका रिलेशन इन दोनों का मैंने सुनी एक हवर मतलब चैक किया वकायदा और यह सही बात है यह इसकी मम्मी है और उसके बाद मेरी जमीन दुनिया मतलब भरोसा उड़िया जब पता चला कि यह चोटा वाला लड़का है ठीक है तो यह जो स्केच बना रहा ह इसकी मम्मी है और इनका चोटा बड़का है बड़ा लड़का हुँ रहा है यह मैंने स्केच में थोड़ी सी डिजिटल आर्ट की मदद से यह प्रोसस कफी अच्छा लगता है मेरे को इसके अंदर आप एजी स्केच बनाओ उसके इनदर थोड़ी सी डिजिटल आर्ट एड मतलब एंजोई करो एंजोई दो प्रोसेस और बताओ यह डिजिटल आट में स्क्रीन रिकॉर्डिंग के रखी थे मैंने मतलब कभी कबार ऐसी आइपेड का फाइदा है यह होता है कहीं भी ले जाओ इसको ठीक है स्केच कहीं भी करने हो निकाल अपना आइपेड पैंसल अट आप डीक है आज कल ट्रैंड में चल भी है लोग डिजिटा आर्ट को ज़्यादा पैफर कर रहें डिजिटल आप मतलब आज कल है अब कोई स्केच बना रहे हो इसको मतलब दीवार पे लगा सकते हो कुछ कर सकते हो फोटो लगा सकते हो खार लेकिन अगर अगर डिजिटल एक ट्राई किया था, कि रेंडम добली रील चलती रहेगी, जो रील अच्छी लगी उसका स्क्रेइनशॉट लेओ, वो किसी बी मतलब चलती चलती महीश, तो ये स्क्रेइनशॉट आया है, और अंतर यामी सा स्क्रेइनशॉट आया इसका मैंने आप बनाई और फिर इसके दो थीन स्क्रीन शॉट और यह मैंने उनकी भी आप बनाई तो यह आप देहिए कैसे स्क्रीन शॉट आये हैं तो यह भी चीज काफी फ़न है आल्ट मतलब वह चीज है एंजॉय करो इस चीजु आप प्रैशन में नहीं अन्या है यह स् और इंस्टा पे मतलब अगर आप 25 लोग है सबने इंस्टा पे तो करी रुका यह तीसरा स्केल्शॉट इसके मैंने तीन स्केश बिना है नाम तो पता नहीं अब लेगन अडीज पता नहीं क्या करके मतलब अजीब सा नाम लिख देते हैं लोग इंस्टा पे हावावाजी के तो यह मैंने एक और ऐसी रेंडम स्क्रीन शॉट लेकर और उसके बनाया था यह प्रोसेस काफी अच्छा लगा मेरेको दो तीन बार करने के लिए यह प्रैक्टिस के लिए काफी सही है अगर आपको प्रैक्टिस करना तो प्रैक्टिस ऐसा रहता है कि आप कुछ भी आप इसको एंजॉइ करोगे और इससे काफी कुछ सीख से और यह मैंने कुछ रेंडम चोटे-चोटे और स्केचेश बना रखे हैं पता है अगर आपको किसी बीचीज में काम्याब होना है न तो उसमें प्रैक्टिस करते रहो तो ऐसी मतलब इसकी भी प्रैक्टिस अपने बनेगी नहीं बनेगी है बन तो जाएगी ही टाइम थोड़ा जादा कम लगता है बस पर जितना जादा टाइम दे तो उतनी जादा अच्छी बनेगी है तो यह डिजिटल आर्ट की इसके अंदर क्या किया था मतलब रैंडम ली बनाई है उस टाइम पर मतलब कुछ सोचा सब्सक्राइब बनेगी है उसके अंदर कुछ एड़ेट करना हो ना कुछ मेटाना और यह क्या हो जाए यह क्रिशन जी का स्केच बनाया था मैंने जो कि अपनी चोटी सी डायरी उसको पॉर्टेबल डायरी मतलब कहीं पर कहीं पर भी ले जाओ अगर एक चोटी सी पैंसिल डायरी उसको कहीं पर भी ले जाओ स्टार्ट करो ड्राइंग तो एक एसके अंदर भी मैंने डिजिटल आटाइड की यह देगी है रादा कृष्ट की तो अगर मतलब दौना मिक्स करो ना मीडिया तो काफी अच्छा रहता और एक डेली डेली स्केच बनाते रहो तो आपक आप तो आप लोग्डाउन की बाद पर छोड़ो वह गया अभी गया नहीं पूरी तरह से एक्चल्य मतलब वैक्सीन लगने के बाद भी लोगो को वाईरस वो कोरोना वाईरस से एक्टेड है लोग स्टेल मतलब तो इस वजह से पूरी तरह से गया नीय पता निए पानी व तो यह धीर सारे स्केच्ची इखटा होगे तो मैंने सब को टाइमलाइस पर में चोटा-चोटा करके देख लो आप में जैसे कौन साथ लगा यह बताना क्या बता हो 25 लोग एक तो यह लोगों का समझ में याता मेरे को एक बाद कुछ चीज अपलोड किया मैं ठीक है अब वह चीज तुम देखो उसको लाइक करो कोमेंट करो मतलब उसके अंदर बताओ चलो अच्छा लगता मैं वीडियो मतलब अपलोड करता हो लोग वीडियो द यह लोग कौन से गटिया गटिया सकेसे देखता है और फिर मतलब अंदर से दुख होता मैं चल कराई यह पैसे वैसे देखे कर रहो है तुम और यह हिप-प इसका भी असली नाम नहीं पता लेकिन इंस्टाग्राम पर पवस्तित है तो इसका स्केच बनाया मैंने और यह भ आपके लेर रफ के लिए देखो टूभी पैंसल लेओ कोई भी नॉर्मल पैंसल जैस पैंसल लिखता हो उस पैंसल को इस इसे स्केच बनाओ फिर उसको गिष्ट बिलकुल मतलब उगली रगड के रफ बना दो उसको दिखे वह अलका हलका सा बल्कुल ठीक है उसके बाद ए यह मैने लेखियaint कॉन सी 8-b और उसके बाद यह ही पॉप अजदी और इसका स्केच बना और यह मैंने इसका स्केच चरेढ़ यह यह शिवरात्री के दिन मेर को एड़िया है यह मैंने सारे सकेच जितने भी थे अपने उन्साब को बोले कि मगन कर दिया है सब को नीला बला त सब को बोले का बना दिया तो होपफुली यह भी काफी अच्छा क्रियेटिव करते रो कुछ भी करते रो तो तोड़ा से क्रियेटिव बनो और मजह हैंगे अच्छा लगए लाइप में इट फील्स गुड यह देखो वह माता कुछ भी चलना यार इंस्ट्राग्राम पे हमारे पास मेमोरीज नहीं थी बच्पन की इनके पास सारी मेमोरीज खटा रहेंगी इनकी मतलब बच्पन से लेकर अब तक की सारी मेमोरीज रहेंगी मिला क्या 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 उस टाइम पर इस साल क्या कि हरें मतलब बच्पन से लेकर बढ़ा पे तक की सारी मेमोरीज हुई है कि इस सब्सक्राइब करेश बना दिया और लेका नाम अधुमरपान नाय तो क्या बात है कि इसके यह को तो कई बार देख चुक होगए पहले एक सारे जानकारी हैं तो क्या ही बताना सबको पता ही है लेकिन थोड़ी सी एड़िटिंग काफी मस्त बना देती है